हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Unlimited Knowledge in medical science. तो गाइस आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं pantoprazole कि pantoprazole क्या होता है, इसका कौन सा साल्ट होता है और किस यूज होता है, child Dose क्या होता है, एडल्ट Dose क्या होता है, प्रिस्क्रिप्शन क्या होता है कि हमें कि मतलब इसको लेने से के समय कौन सी चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, इसके side effects क्या हो सकते हैं हमारी बॉडी पे। तो सबके बारे में एक एक करके डिटेल से बात करेंगे। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखना और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को subscribe करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, जिससे हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके। तो गाइस जल्दी से बिना वक्त गंवाए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस यहाँ पर देख सकते हो मैंने जो क्या बोलते हैं pantoprazole है जिसका फिगर है वो लगा रखा है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो। तो गाइस यहाँ पर देख सकते हो pantoprazole में pantoprazole सोडियम गैस्ट्रो रेसिस्टेंट जो साल्ट है वो पाया जाता है। और गाइस ये दोनों फॉर्म में आपको मिल जाता है, जो कि tablet form and injection form. तो दोनों के dose सेम होते हैं, जो कि एक तो आता है फोर्टी एम जी का एंड एक आता है ट्वेंटी एम जी का, जो injection फॉर्म में भी आपको मिल जाता है same as it is and tablets form में भी आपको हर मेडिकल स्टोर पर मिल जाता है। और जो कि बहुत ज़्यादा यूज किया जाता है, जो कि बहुत ज़्यादा कॉमन है, जैसे आप जानते ही होंगे शायद। लेकिन आज हम इसके पूरी डिटेल से बात करेंगे कि इसका यूज किस किस में होते हैं, सारे यूज की बात करेंगे और सारे मतलब child Dose कितनी होती है, कितनी dose में बच्चों को हम दे सकते हैं, एडल्ट में कितनी dose होती है, दिन में कितनी बार दे सकते हैं, कितना दे सकते हैं, और इसके side effects बॉडी पे क्या हो सकते हैं अगर हम इसका गलत उपयोग करें या ज़्यादा उपयोग करें तो। तो गाइस pantoprazole की पूरी डिटेल्स की बात करेंगे, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर देख सकते हो pantoprazole गैस्ट्रो रेसिस्टेंट जो साल्ट है वो इसमें पाया जाता है, जो कि नाम तो आपको जैसे ब्रांड नेम वगैरह तो बहुत सारे नामों से आपको यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं, जैसे पेंटोसिड, पेंटो वगैरह बहुत सारे हैं। जैसे कि यहाँ पर भी देख सकते हो आप पेंजोलिट फोर्टी लिख रहा है। तो ऐसे ब्रांड नेम बहुत सारे हो सकते हैं जो कि कंपनी द्वारा डिसाइड किए जाते हैं। हर एक ब्रांड, हर एक जेनरिक नेम अलग अलग डिसाइड करते हैं, क्योंकि कंपनी मतलब सेम नेम नहीं रख सकती। लेकिन जो साल्ट नाम है वो साइंस द्वारा एक बार ही चूज किया जाता है और वो ही हमेशा के लिए रहता है। तो गाइस अब इसके यूजेज की बात कर ले कि pantoprazole है जो किस में यूज किया जाता है। तो गाइस एसिडिटी, एसिडिटी में इसका यूज किया जाता है। अब एसिडिटी में किस कैसे यूज किया जाता है तो इसके बारे में डिटेल से बात कर लेते हैं। तो गाइस जो pantoprazole होता है वो प्रोटोन पंप इनहिबिटर होता है। तो अब बात करते हैं कि प्रोटोन पंप इन क्या होता है। तो गाइस ये प्रोटोन पंप ये होता है जो हमारे स्टोमक में होता है, जो कि एसिड का फॉर्मेशन करवाता है। तो गाइस मतलब जो प्रोटोन पंप है वो स्टिमुलेट करता है एसिड के फॉर्मेशन को, जिससे कि हमारी बॉडी में एसिड का फॉर्मेशन होता है, हमारे स्टोमक में एसिड का फॉर्मेशन होता है, मतलब एसिड बनता है, यानी हिंदी में बोले तो अम्ल का निर्माण होता है, बनता है।
तो गाइस ये pantoprazole है वो है प्रोटॉन पंप इनहिबिटर, मतलब जो प्रोटॉन पंप है उसके एक्टिविटी को ये रोक देता है, मतलब वो स्टिमुलेट करने से रुक जाता है, जिससे हमारी बॉडी में ज़्यादा एसिड का फॉर्मेशन नहीं हो पाता है, जिससे कि हमें एसिडिटी जैसी समस्या नहीं आती। इसलिए pantoprazole का यूज एसिडिटी के अंदर किया जाता है। तो गाइस अब सेकंड की बात करें तो यहाँ देख सकते हो पेप्टिक अल्सर। अब पेप्टिक अल्सर क्या होता है तो इसके बारे में भी बात कर लेते हैं। तो गाइस हमारी जो स्टमक होता है तो इसोफेगस होता है फर्स्ट, तो हमारे माउथ से जो हम फूड इनहेल करते हैं, खाते हैं, तो वो हमारे स्टमक सॉरी इसोफेगस में जाता है। फिर वहाँ से एक स्प्लिंटर होता है, मतलब एक पर्दे जैसी संरचना होती है द्वार, जिससे कि खाना स्टमक में जाता है। तो वहाँ पर स्टमक में जाते समय मतलब स्टमक के कोई भी पार्ट में छाले मतलब अल्सर का फॉर्मेशन हो जाए तो उसे पेप्टिक अल्सर कहते हैं। ये पेप्टिक वर्ड यानी स्टमक से रिलेटेड है, ओके। तो मतलब पेप्टिक अल्सर यानी स्टमक में कहीं भी छाले या अल्सर का फॉर्मेशन हो जाए तो उसे पेप्टिक अल्सर कहते हैं। अब पेप्टिक वैसे अल्सर क्या होते हैं तो ये मतलब एक ब्लिस्टर जैसी संरचना बन जाती है जिसमें वाइट सा मतलब सरफेस हो जाता है और स्किन डैमेज होने लगती है, जिससे कि इसमें मतलब हमें जलन भी होने लगती है। तो तो ये होता है पेप्टिक अल्सर, जो कि स्टमक में छाले का निर्माण हो जाता है। तो गाइस अब थर्ड यूज की बात कर लेते हैं। तो गाइस हमारा थर्ड यूज है डुओडेनियल अल्सरेशन, यानी जो डुओडेनियम होती है, जैसे कि जस्ट जो हमारे स्टमक होता है उसके बाद एक और पर्दे जैसी संरचना होती है, जिसके बाद हमारा डुओडेनियम यानी जो छोटी आंत है मतलब स्मॉल इंटेस्टाइन है उसका पार्ट स्टार्ट हो जाता है। तो गाइस अगर कोई भी स्मॉल इंटेस्टाइन के कोई भी पार्ट में अगर अल्सर का फॉर्मेशन हो जाए, छाले बन जाए, तो उसे डुओडेनियल अल्सरेशन कहते हैं। डुओडेनियल वैसे डुओडेनियम जो first part of the small intestine जो जो कि 25 सेंटीमीटर वगैरह का होता है, और इसमें इसमें ही जो पेनक्रिएटिक डक्ट वगैरह होती है वो भी खुलती है। तो गाइस इसमें कहीं भी यानी इसमें जो स्प्लिंटर होता है, पर्दे जैसी संरचना होती है, उसके बाद कहीं भी मतलब छाले बन जाए या इस अल्सर का फॉर्मेशन हो जाए तो उसे डुओडेनियल अल्सरेशन कहते हैं। तो उससे प्रिवेंट करने के लिए भी pantoprazole का यूज किया जाता है। तो गाइस अब बात करते हैं जो नेक्स्ट यूज है उसके बारे में। तो गाइस यहाँ पर देख सकते हो कि नेक्स्ट यूज है duodenal ulcer associated with high मतलब एच पाइलोरी इन्फेक्शन। अब एच पाइलोरी इन्फेक्शन क्या होता है तो गाइस ये एक बैक्टीरिया है जिसका नाम है हेलिकोबैक्टर पाइलोरी, यानी एक बैक्टीरिया है जो कि अल्सर कॉज करता है हमारे स्टोमक के अंदर या फिर डुओडेनियम के अंदर। तो गाइस यहाँ पर देख सकते हो कि डुओडेनियम अल्सर मतलब डुओडेनियम के अंदर जो छोटी आंत है उसका फर्स्ट पार्ट है उसके अंदर अल्सर एसोसिएट कर मतलब होता है किसके द्वारा, एच पाइलोरी जो इन्फेक्शन वायरस होता है उसके द्वारा, बैक्टीरिया होता है उसके द्वारा। तो पेंटा जिसके लिए pantoprazole का यूज किया जाता है उसको ट्रीट करने के लिए। तो गाइस अब नेक्स्ट यूज की बात करते हैं। तो गाइस हमारा नेक्स्ट यूज आ जाता है नसेड्स associated disease. अब नसेड्स क्या होते हैं, ये मतलब नसेड्स की फुल फॉर्म की बात की जाए तो ये होती है non steroid anti inflammatory disease. मतलब जैसे कोई इन्फ्लामेशन हो जाए हमारे इस मतलब क्या बोलते हैं मतलब स्मॉल इंटेस्टाइन या फिर स्टोमक में कहीं भी कोई इन्फेक्शन हो जाए, इन्फ्लामेशन हो जाए। इन्फ्लामेशन क्या होता है, स्वेलिंग वगैरह आ जाती है, जलन होती है, रेडनेस वगैरह हो जाती है। तो मतलब जिससे कि एसोसिएटेड अल्सर मतलब जिससे कि अल्सर का निर्माण हो जाता है। स्वेलिंग आएगी, रेडनेस होगी तो वहाँ पर छाले बन जाएंगे, ब्लिस्टर का फॉर्मेशन हो जाएगा, छाले जैसी संरचना बन जाएगी, ब्लिस्टर जैसी, जो कि वाइट फफोले जैसा संरचना बन जाती है वहाँ पर। तो इसे नसेड एसोसिएटेड जो अल्सरेशन है वो कहते हैं। तो गाइस अब बात करते हैं जो नेक्स्ट यूज है उसकी। तो यहाँ पर देख सकते हो guys gastro oesophageal reflux disease G E R D यानी गैस्ट्रो इसोफेगियल रिफ्लेक्स डिजीज, यानी जो हमारे स्टोमक में जो क्या बोलते हैं एसिड का फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा हो जाता है तो इसोफेगस के द्वारा बाहर की ओर जाने लगता है, तो जिसे एसिड रिफ्लेक्स भी हम बोल सकते हैं। जैसे एसिड रिफ्लेक्स भी बोलते हैं जब स्टोमक में एसिड का फॉर्मेशन ज़्यादा हो गया। जैसे कि मैंने बताया कि जो प्रोटॉन पंप होता है वो एसिड का फॉर्मेशन करता है, उसके लिए स्टिमुलेट करता है मतलब स्टोमक के लेयर्स को, स्टोमक को। तो मतलब एसिड का फॉर्मेशन जब स्टोमक के अंदर ज़्यादा हो जाएगा तो वो रिफ्लेक्स मतलब उल्टा जाने लगेगा इसोफेगस की तरफ और अपने माउथ की तरफ, मतलब बाहर निकलने के लिए। जैसे कि हमें वॉमिटिंग वगैरह होती है ना, ऐसे जैसे खट्टा सा मन करेगा हमारा ऐसे, तो एसिड मतलब खट्टे होते हैं, तो वही बात है। तो गाइस यहाँ पर देख सकते हो जो मतलब जो गैस्ट्रोएसोफेगल रिफ्लेक्स होता है, डिजीज होती है, तो उसके लिए भी pantoprazole का यूज किया जाता है। जैसे कि मैंने आपको यहाँ पर थोड़ा डिस्क्रिप्शन में भी अभी बताया था। तो गाइस अब बात करते हैं कि इसकी डोज कितनी देनी चाहिए। तो गाइस यहाँ पर डोज की बात की जाए तो पहले अडल्ट डोज की बात करते हैं। तो गाइस यहाँ पर अडल्ट डोज हम 20 से 40 एम जी की टैबलेट्स या फिर injection दे सकते हैं बी डी यानी दिन में दो बार बिफोर मील। क्योंकि गाइस यहाँ पर जो भी गैस्ट्रिक मतलब पेट से रिलेटेड, स्टोमक से रिलेटेड जो भी दवाइयाँ होती है वो कि खाने से पहले दी जाती है बिफोर द मील, क्योंकि जिससे कि वो जल्दी अब्जॉर्ब हो सके और अपना रिएक्शन दिखा सके, अपना इफेक्ट दिखा सके। इसलिए सारी जो भी मेडिसिन वगैरह होती है स्टोमक वगैरह से रिलेटेड है या फिर अपने जो भी अब्डोमिनल से रिलेटेड, तो वो सब मील से पहले दी जाती है, मतलब खाने से पहले दी जाती है। तो यार गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो एडल्ट डोज है 20 से 40 एम जी, मतलब चार दो, मतलब 20 से 40 एम जी दे सकते हैं हम दिन में दो बार और खाने से पहले। और गाइस चिल्ड्रन डोज की बात की जाए तो मतलब यह हमें पाँच ईयर से कम के बच्चों को नहीं देनी है, पाँच ईयर से अबव के बच्चों को ही हम pantoprazole का यूज करते सकते हैं। और गाइस कोई भी वीडियो में आपको टैबलेट्स या किसी injection वगैरह के बारे में बताते हैं तो आपको इनमें से कोई भी बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के यूज नहीं करने हैं, क्योंकि इनके बहुत सारे side effects भी होते हैं जो कि हमें काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकते हैं। तो गाइस इसलिए हमें अभी कभी भी जब भी कोई भी प्रॉब्लम हो तो पहले डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन की ज़रूरत होती है, तो प्रिस्क्रिप्शन लेना ज़रूरी है।
तो गाइस यहाँ पर देख सकते हो जो child Dose है वो हमें पाँच ईयर से कम के बच्चों को नहीं देनी है, नहीं तो बहुत सारे साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं। और गाइस ये ओरल दी जाती है, जो भी स्टमक से रिलेटेड या साइंस से रिलेटेड होती है सारी ओरल ही दी जाती है ज़्यादातर। जो टैबलेट्स है, टैबलेट्स तो वैसे भी ओरल दी जाती है, लेकिन injection वगैरह बहुत कम यूज किए जाते हैं। वैसे इसकी टैबलेट ही यूज की जाती है जो जल्दी ऑब्जर्व होकर अपना फंक्शन इफेक्टिव दिखा सके। तो गाइस अब वेट के आधार पर बात कर लेते हैं कि कितने वेट पर कितनी डोज हम दे सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर देख सकते हो हम पंद्रह के जी से फोर्टी के जी मतलब फिफ्टीन के जी से फिफ्टी फोर्टी के जी से नीचे तक, मतलब कि फोर्टी के जी तक हम यहाँ पर twenty M G O D दिन में एक बार टू आठ एट वीक्स, मतलब आठ वीक्स तक हम ट्वेंटी एम जी दिन में एक बार दे सकते हैं पंद्रह से चालीस किलो के पेशेंट को या व्यक्ति को, पर्सन को। और गाइस यहाँ पर देख सकते हो वेट फोर्टी किलो मतलब चालीस किलो से वेट या उससे ज़्यादा के वेट वाले आदमी को हम चालीस एम जी मतलब फोर्टी एम जी दिन में एक बार फोर एट वीक्स मतलब आठ वीक्स तक दे सकते हैं। गाइस इससे ज़्यादा यूज़ करेंगे तो इसके बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं, तो side effects के बारे में भी हम बात कर लेते हैं। तो गाइस side effects की बात की जाए तो इसके side effects है, फर्स्ट साइड इफ़ेक्ट है हेडेक। तो गाइस हमें इसके ज़्यादा यूज करने से या फिर गलत यूज करने से हेडेक वगैरह भी हो सकती है, यानी सर में दर्द भी हो सकता है, बहुत ज़्यादा दर्द हो सकता है। और गाइस डायरिया भी हो सकता है, डायरिया यानी लूज मोशन वगैरह भी हो सकते हैं। और जीआईटी इन्फेक्शन यानी गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल इन्फेक्शन भी हो सकते हैं, यानी जो स्टोमक और हमारी जो स्मॉल इंटेस्टाइन होती है उसमें इन्फेक्शन वगैरह भी होने के चांस होते हैं अगर हम इसको ज़्यादा मात्रा में यूज कर लेंगे या फिर गलत तरीके से यूज कर लेंगे तो। और गाइस इससे नोजिया और वोमिटिंग की भी शिकायत तो हो सकती है और डिजीनेस यानी चक्कर वगैरह भी हमें आ सकते हैं। तो इसलिए गाइस हम बताते हैं कि आपको कोई भी मेडिसिन या injection वगैरह बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के नहीं लेने हैं। तो गाइस इस वीडियो को में हमने बात की कि pantoprazole का किस में यूज किया जाता है, कब यूज किया जाता है, इसमें कितनी डोज में यूज करते हैं, कि एज के हिसाब से कैसे करते हैं, वेट के आधार पर कैसे यूज करते हैं, इसके side effects क्या होते हैं, तो सबके बारे में बात की। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को subscribe करके बेल आइकन को प्रेस करें। और हाँ, आपको ऐसी ही वीडियो चाहिए तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, और कोई टॉपिक सजेस्ट करना चाहते हैं तो वो भी कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो गाइस इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं, मिलते हैं नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।